विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे दशमः पाठः नीतिनवनीतम्। इसके अंतर्गत विद्यार्थियों हमने पाठ को भी पूरा कर लिया था और अभ्यास प्रश्नों को भी पूरा कर लिया था। आज हम लेकर के आए हैं आपके सामने योग्यता विस्तार, अर्थात जो आपका पाठ है दसवां नीतिनवनीतम्, इसका योग्यता विस्तार जो है उसको हम पढ़ने वाले हैं। आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि पाठ पूरा हो गया है और योग्यता विस्तार क्या है। तो पाठ के पीछे जो महत्वपूर्ण बातें आपको दी गई है वही योग्यता विस्तार है, जिसमें हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं विद्यार्थियों कि जिस प्रकार हम मनुस्मृति के आधार पर हमने इस पाठ में छह श्लोकों का अध्ययन किया जो कि हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण है, उसी प्रकार यहाँ पर कुछ और ऐसे श्लोक हैं और कुछ ऐसे ग्रंथ हैं जहां पर हम इस प्रकार के श्लोकों को अध्ययन कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और अपने जीवन में अपना सकते हैं। तो आइए विद्यार्थियों, ऐसे कौन से ग्रंथ हैं, उनके नाम क्या हैं, वो हम जानेंगे और उनसे संबंधित कुछ श्लोक जो महत्वपूर्ण हैं और आपके योग्यता विस्तार में दे रखे हैं पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत, उन्हीं को हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं अर्थ सहित। तो आइए शुरुआत करते हैं। विशेष विशेष है यहाँ पर बात, क्या बात है देखिए। संस्कृत साहित्य मानव जीवनाय महत्वपूर्णानि कर्तव्य निर्देशानि लिखितानि सन्ति, यानी यत्र तत्र सुभाषित रूपे नीति श्लोक रूपे च प्राप्यन्ते। अर्थात संस्कृत साहित्य में मानव जीवन के लिए, यानी कि मनुष्य के लिए, जो मनुष्य जीवन जीता है, विद्यार्थी आप अपनी कक्षा में व्यवहार करते हैं इत्यादि के लिए महत्वपूर्णानि कर्तव्य निर्देशानि लिखितानि सन्ति। महत्वपूर्ण कर्तव्य निर्देश लिखे गए हैं कि हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या नहीं करना चाहिए, ये सारे कर्तव्य लिखे गए हैं। यानी जो यत्र तत्र यहां वहां, ठीक है ना, सुभाषित रूपे, यहां वहां का मतलब है इस ग्रंथ में या उस ग्रंथ में, ठीक है ना, सुभाषित रूपे यानी कि अच्छी बातों के रूप में, नीति श्लोक रूपे च और नीति श्लोकों के रूप में प्राप्यन्ते, प्राप्त होते हैं। ठीक है, आगे देखिए, यदा जीवन मार्गे किम कर्तव्य विमूढ़तायाः स्थिति आगच्छति तदा संस्कृत सूक्तयः एव अस्माकं कृते मार्गबोधं कारयन्ति इति। ठीक है, इसका अर्थ क्या हुआ? यदा यानी जब, जीवन मार्गे व्यक्ति के जीवन के मार्ग में, यानी कि व्यक्ति जब जीवन जी रहा है उस समय, ठीक है ना, उसकी जिंदगी में कभी भी किम कर्तव्य विमूढ़तायाः, किम कर्तव्य विमूढ़ एक स्थिति होती है जब व्यक्ति कुछ नहीं कर पाता है, अर्थात मतलब ना तो कुछ सोच सकता है ना कुछ कर सकता है, मतलब उसके आ, उसका विवेक जो है काम करना बंद कर देता है। ऐसी स्थिति को किम कर्तव्य विमूढ़ कहते हैं। तो उस स्थिति में जब व्यक्ति आ जाता है, या यूं कह लीजिए उसकी जिंदगी में ऐसी स्थिति आती है, तदा तब संस्कृत सूक्तयः एव, संस्कृत की सूक्तियां ही, ठीक है ना, अस्माकं कृते हमारे लिए मार्ग बोधम कारयन्ति इति, मार्ग का बोध कराती है, यानी वही हमें सीधे रास्ते पर लेकर आती है। उनको पढ़ करके ही हम सन्मार्ग पर लौट आते हैं। अब यहां पर देखिए संस्कृत सूक्तयः, यहां संस्कृत सूक्तियां यानी कि आप देखिए सुभाषित कह लीजिए, सुभाषित आप कह सकते हो, ठीक है ना, आप सूक्ति कह सकते हो, ठीक है, या आप कह सकते हो नीति श्लोक, ठीक है, कुछ भी आप यहां पर कह सकते हो। और आपके पाठ में अभी दसवें पाठ में जो आपने पढ़ा, क्या पढ़ा, नीतिनवनीतम्, यानी कि जो नीतियों का जो सार है वह, ठीक है। तो इसको नाम भले ही कोई भी हो, लेकिन कार्य तो एक ही कर रही है ना। क्या कार्य कर रही है कि हमारे मार्ग बोध कर रही है, हमारा हमारे जीवन का, व्यक्ति के जीवन का मार्ग बोध कराती है, ठीक है। आगे देखिए, ये हमने जाना यहां पर। अब आगे क्या है, कुछ ग्रंथ है, ठीक है ना, जहां पर ये बातें लिखी हुई हैं। कौन कौन से हैं आइए जानते हैं। नीति शतकम, नीति शतक को लिखा है भर्तृहरि ने, ठीक है, यानी कि यहां पर ग्रंथ का नाम है और कोष्टक में उसके रचयिता का नाम है, ठीक है। तो आप विद्यार्थियों ये सभी जानकारियां आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख ले, ठीक है, ताकि आपको, ठीक है, जानकारी के साथ साथ इनकी महत्ता क्या है वो भी पता चल सके। फिर आगे है विदुर नीति ही, इसके रचयिता है विदुर, ठीक है ना। आप सभी जानते हैं महाभारत कालीन एक प्रसिद्ध जो है पात्र हुआ है विदुर, ठीक है, उनके द्वारा लिखी विदुर नीति। चाणक्य नीति दर्पणम, चाणक्य नीति दर्पण जो किन्होंने लिखी है, चाणक्य ने लिखी है। पंचतंत्रम विष्णु शर्मा ने लिखी है। हितोपदेश नारायण पंडित ने लिखी है, ठीक है। एतादृशः ग्रंथः एव, ऐसे ग्रंथ ही नीति श्लोकानां सूक्तीनां वा, नीति श्लोक या सूक्तियों का अमर भंडारगारः वर्तन्ते। अमर यानी कि हमेशा विद्यमान रहने वाला, भंडारगार का मतलब है कि एक बड़ा खजाना है, ठीक है। ये इस प्रकार के ग्रंथ ही अनेक सूक्तियों और नीति श्लोकों का क्या है, भंडार गृह है, इसका मतलब खजाना है। आगे बात समझ में विद्यार्थियों, तो यहां पर कुछ ग्रंथ हमने जाने और ये क्यों इंपॉर्टेंस है हमारे जीवन में ये भी हमने यहां पर जाना। अब आगे देखिए विद्यार्थियों, जो आपके हमने पढ़ाए हैं श्लोक आपको, उसके समानांतर ही कुछ श्लोक हैं जो योग्यता विस्तार में आपके लिए रखे गए हैं। तो आइए इनका हम अर्थ सहित सस्वर वाचन करते हैं और अर्थ जानते हैं, ठीक है। केचन समानांतर श्लोकः, कुछ समानांतर श्लोक, ठीक है। तो मेरे साथ सस्वर वाचन करें और अर्थ को ध्यान से सुने और लिखें, ठीक है। कर्मणा पहला श्लोक देखिए यहां पर, कर्मणा मनसा वाचा चक्षुषा अपि चतुर्विधम प्रसादयति लोकं यस्तं लोकोनुप्रसीदति। अर्थात इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ कर्मणा यानी कर्म से, ठीक है, मनसा यानी मन से, वाचा यानी वाणी से, कर्म से, मन से, वाणी से, ठीक है, चक्षुषा अपि और आंखों से भी, चतुर्विधम चार प्रकार से, चतुर्विधम चार प्रकार से, चार प्रकार से किस किस से देखिए, कर्म से, मन से, ठीक है, वाणी से और आंखों से, इन चार प्रकार से प्रसादयति प्रसन्न करता है, प्रसादयति प्रसन्न करता है, लोकम इस संसार को, इस लोक को, ठीक है, इस जगत को प्रसन्न करता है, खुश करता है। यह यस्तम, इसको देखिए यहां पर यह तम, इस प्रकार आप इसको पढ़ें, यह यानी जो व्यक्ति, यह यानी जो, अर्थात जो कोई व्यक्ति, ठीक है, कर्म से, मन से, वाणी से, आंखों से, चार प्रकार से, इन चारों प्रकारों से लोक को यानी इस जगत को प्रसादयति प्रसन्न करता है। तम उसको, उस व्यक्ति को, लोकोनुप्रसीदति यानी कि यह लोक, अनुप्रसीदति का मतलब वापस खुशी लौटाता है, ठीक है ना, अनुप्रसीदति का मतलब वापस प्रसन्नता देता है, ठीक है। तो यहां पर क्या समझ में आया विद्यार्थियों आपको? यहां पर देखिए आपको समझना है कि प्रस्तुत श्लोक में यह बताया है कि जो हम आ, मतलब इस आ, संसार को या सामने वाले व्यक्ति को देना चाहते हैं या देते हैं, वही एक बार फिर से हमारे पास लौट करके आता है। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें अपने कर्म से, अपने मन से, ठीक है ना, अपनी वाणी से और अपनी आंखों से, चारों प्रकार से हमें लोक को, इस संसार को, सामने वाले व्यक्ति को प्रसन्न करना चाहिए। क्योंकि एक समय वह भी वापस, वही जो प्रसन्नता हमने उसको दी है वो वापस पुनः लौट करके आती है। हम ऐसा भी कह सकते हैं, जैसा बोओगे वैसा काटोगे, तो जैसा हम व्यवहार करेंगे वैसा ही हमें मिलेगा। तो हमें इस प्रकार चार प्रकार से हमें लोक को यानी संसार को या सामने वाले व्यक्ति को प्रसन्न करना चाहिए। आगे बात समझ में विद्यार्थियों, तो ये इसका अर्थ हुआ।
अब आगे देखिए अगला श्लोक। अच्छा, एक चीज और यहां पर अगले श्लोक को देखने से पहले आपके मन में अगर ऐसा सवाल आ रहा है कि सर कर्म, मन और वाणी और दृष्टि से कैसे, तो इसका अर्थ समझ लीजिए विद्यार्थियों कि कर्म से यानी आप ऐसा कर्म करो, सही कर्म करो कि किसी को परेशानी नहीं हो। मनसा, मन में किसी के प्रति गलत विचार मत लेके आओ, ठीक है। वाणी यानी कि किसी को गलत शब्द मत बोलो, अपशब्द मत बोलो, मतलब कड़वी वाणी से मत बोलो, मीठी वाणी से बात करो, स्नेहपूर्वक मधुर वाणी से बात करो, ठीक है। और चक्षुषा यानी कि आंखों से गलत नजरिए से मत देखो, सकारात्मक दृष्टिकोण रखो। तो इस प्रकार ये चारों जो प्रकार हैं, इस प्रकार आप सामने वाले व्यक्ति को, जनता को प्रसन्न करो ताकि आपको भी भविष्य में प्रसन्नता प्राप्त हो, ठीक है। अब तो आ गया होगा। आगे देखिए, आगे अगला श्लोक है अपने पास में, सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यम अप्रियम प्रियम च नानृतम ब्रूयात एषः धर्म सनातन। अब यहां पर देखिए सनातन धर्म क्या है, क्या हमें करना चाहिए, क्या बोलना चाहिए, कैसा बोलना चाहिए, इसके विषय में बताया है। तो देखिए सत्यम, सत्य को, सच को ब्रूयात बोलना चाहिए। पहली बात सत्य बोलना चाहिए। प्रियम ब्रूयात, प्रिय बोलना चाहिए। सत्य तो बोलना ही चाहिए, प्रिय भी बोलना चाहिए, ठीक है। दो बातें हो गई। न, नहीं, न आ गया इसका मतलब नहीं। ब्रूयात बोलना चाहिए, नहीं बोलना चाहिए। क्या नहीं बोलना चाहिए ऐसा प्रश्न होता है तो उत्तर है सत्यम अप्रियम। यहां पर देखिए इसको हम समझेंगे सत्यम और अप्रियम, ठीक है ना। मतलब सत्य जो है, ठीक है, लेकिन वह अप्रिय है। अप्रियम, ये दोनों को अलग अलग हमने किया है तो ऐसा देखने को मिला कि अप्रिय यानी कि जो प्रिय नहीं लगता है, ऐसा अगर सत्य है तो उसको नहीं बोलना चाहिए। बात समझ में आ गई? सत्य बोलना चाहिए, प्रिय बोलना चाहिए और अप्रिय सत्य को नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, प्रियम च नानृतम ब्रूयात। प्रियम, कोई बात प्रिय है, अच्छी है, ठीक है ना, लेकिन नानृतम सत्य नहीं है, झूठ है। यहां पर इसको इस प्रकार समझेंगे, देखिए न अनृतम, ठीक है ना। अब यहां इसको भी और अच्छे से समझेंगे तो विद्यार्थियों आप यहां पर इस प्रकार समझें कि ऋतम का मतलब होता है सत्य, ऋतम का मतलब क्या होता है? सत्य। और जब कभी भी जो स्वर से प्रारंभ होने वाला कोई शब्द है या पद है उसके आगे, ठीक है, क्या लग जाता है?
अपने पास में अन लग जाता है। क्या लग जाता है? अन लग जाता है। तो यहां पर अन लगते ही क्या हो जाता है अर्थ अपने पास में न, यानी कि मना करने वाला अर्थ हो जाता है, नकारात्मक अर्थ हो जाता है, उल्टा अर्थ हो जाता है। तो यहां पर देखिए ये जो अन है वो यहां लगते ही क्या हो जाएगा? अनृतम हो जाएगा। ऋतम का मतलब सत्य, अनृतम अन हो गया, और अनृतम का मतलब क्या हो जाएगा? झूठ। ठीक है, और न यानी नहीं। ठीक है, तो यहां पर अर्थ क्या हुआ कि जो प्रिय है लेकिन झूठ है, ऐसे प्रिय झूठ को नहीं बोलना चाहिए। ठीक है, आ गई बात समझ में। एष धर्म सनातनः, यही धर्म सनातन धर्म है। आ गई बात समझ में विद्यार्थियों। अब यहां पर देखिए वापस मैं बताता हूं कि सत्य बोलना चाहिए, प्रिय बोलना चाहिए, ठीक है ना। और जो सत्य है लेकिन अप्रिय हो, ऐसे सत्य को, ऐसे अप्रिय सत्य को नहीं बोलना चाहिए। और अगर कोई प्रिय बात है लेकिन झूठ है, असत्य बात है लेकिन अच्छी है, तो ऐसी अच्छी बात को भी मत बोलो क्योंकि वह झूठ है। ठीक है, तो यही सनातन धर्म है। आगे बात समझ में विद्यार्थियों। अगला श्लोक देखिए, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् तदेव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। अर्थात यहां पर हमें कैसी वाणी बोलनी चाहिए उसके विषय में बताया है। क्या कि प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य बोलने से, कैसे वाक्य बोलने से? प्रिय वाक्य बोलने से, अच्छी वाणी बोलने से सर्वे यानी सभी, तुष्यन्ति संतुष्ट होते हैं। कौन संतुष्ट होते हैं? जंतवः प्राणी, यानी हम सभी व्यक्ति, विद्यार्थी, आप भी अगर आप अच्छी वाणी बोलेंगे, हम अच्छी वाणी बोलेंगे तो सभी संतुष्ट होंगे, ठीक है, या होते हैं। तो तस्मात् तदेव, तो फिर वही, तस्मात् तदेव तो फिर वही बात या वही वाणी, वक्तव्यम बोलना चाहिए, ठीक है। वचने का दरिद्रता, बोलने में किस प्रकार की कंजूसी हो, यानी कि बोलने में किसी प्रकार का आ, कोई मूल्य नहीं लगता, ठीक है ना, कोई कंजूसी नहीं होनी चाहिए। जब आ, मूल्य नहीं लगता तो हमें प्रिय वाक्य ही बोलने चाहिए, क्योंकि बोलने से सभी संतुष्ट होते हैं ना, ठीक है ना। तो हमें क्या बोलने चाहिए? प्रिय वाक्य बोलने चाहिए, ठीक है विद्यार्थियों। आगे बात समझ में, आगे देखिए, यस्मिन् देशे न सम्मानो न प्रीतिर्न च बांधवाः न च विद्यागमः कश्चित् न तत्र दिवसं वसेत। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ कि उस स्थान पर हमें नहीं रहना चाहिए, एक पल भी नहीं रहना चाहिए। कैसे स्थान पर? वही बताया है यहां पर। यस्मिन देशे, जिस देश में, देशे का मतलब है स्थान, ठीक है ना, जगह विशेष, उस जगह पर, उस देश में का मतलब है उस जगह पर, न नहीं सम्मानो, अगर सम्मान नहीं होता है, आपका सम्मान नहीं होता है, और न नहीं प्रीति ही, प्रीति नहीं है बोलने में, व्यवहार में प्रेम नहीं है, अच्छी वाणी या अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता बोलने में, ठीक है। बांधवाः न च बांधवा, और वहां पर बांधव भी नहीं, आपके सगे संबंध भी नहीं है, और आपका सहयोग करने वाले भाईचारे भाईचारा निभाने वाले लोग भी नहीं है, या सगे संबंधी नहीं है, भाई बंधु नहीं है। तो जहां जिस देश में ना तो सम्मान है आपका, ना आपसे प्रेम पूर्वक बात की जाती है और ना ही आपके भाई बंधु है, ठीक है। न च विद्यागमः, और च का मतलब और, न नहीं, विद्यागमः विद्या का आगमन होता है, और ना ही विद्या का आगमन होता है, अर्थात वहां से कुछ सीखने को मिलता है, कश्चित कुछ, ठीक है ना। न तत्र नहीं, तत्र वहां पर, ऐसे स्थान पर जहां पर आपको कोई सम्मान नहीं मिलता, आपसे प्रेम पूर्वक व्यवहार नहीं किया जाता, आपके सगे संबंधी जहां नहीं है, और ना ही जहां से आपको कुछ सीखने को मिल रहा है, विद्या की प्राप्ति हो रही है, ऐसे उस स्थान पर दिवसम वसेत न, न दिवसम वसेत, एक दिन भी नहीं रहना चाहिए, ठीक है ना, एक दिन भी नहीं रुकना चाहिए। आगे बात समझ में विद्यार्थियों, ये थे अपने पास में ये जो श्लोक हैं, इनके अलावा कुछ और समानांतर श्लोक है जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो देखिए यहां पर अगला श्लोक है, विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचन निरर्थकम अश्वच्चेत धावने वीरः भारस्य वहने खरः। बहुत ही अच्छा श्लोक है। यहां पर बताया है कि इस संसार में कोई भी वस्तु निरर्थक नहीं है, यानी किसी ना किसी वस्तु की कोई ना कोई उपयोगिता जरूर है। विद्यार्थियों, आप अपनी कक्षा में बैठते हैं, आप दस हो, बीस हो या तीस हो, कितने भी विद्यार्थी हो, सभी विद्यार्थी अपनी अपनी कला में, प्रतिभा में दक्ष होता है, ठीक है ना। यानी कि उस आपके पास में कुछ ना कुछ प्रतिभा है, उस प्रतिभा को आपको दिखाना है। यही श्लोक का जो संदेश है, शिक्षा है, वो यहां पर बताया गया है कि आप में कुछ ना कुछ प्रतिभा है तो अपनी प्रतिभा को आप दिखाइए। इस संसार में कोई भी वस्तु क्या है, अनुपयोगी नहीं है, उपयोगी है, ऐसा बताया है। जब यहां उदाहरण किसका दिया है, जानवरों का उदाहरण दिया है, पशुओं का उदाहरण दिया है कि जब ये अपने कार्य में दक्ष हैं तो हम तो इंसान हैं ना, तो हम भी किसी ना किसी प्रतिभा के लिए बने हैं। तो विद्यार्थियों, आप भी अपनी प्रतिभा को पहचानें और उसमें कार्य करें, ठीक है। तो यहां अर्थ क्या हुआ, देखिए, विचित्रे खलु संसारे, विचित्र निश्चय, खलु यानी निश्चय ही, इस विचित्र संसार में, विचित्रे संसारे, विचित्र संसार में, अनूठे संसार में, नास्ति नहीं है, किंचित कुछ, निरर्थकम, निरर्थक यानी बेकार, इस संसार में कुछ भी बेकार नहीं है। कैसे कि जिस प्रकार अश्वचेत यानी कि जो घोड़ा होता है वह धावने दौड़ने में, भागने में, ठीक है ना, वीरः दक्ष होता है, वीर का मतलब दक्ष होता है, एक्सपर्ट होता है, ठीक है। भारस्य और भार को वहने ढोने में, भार को ले जाने में, वजन को ले जाने में, खरह गधा। तो जिस प्रकार दौड़ने में घोड़ा प्रसिद्ध है, वीर है, दक्ष है, उसी प्रकार जो भार है, वजन है, उसको ढोने में, ले जाने में गधा क्या है, प्रसिद्ध है या उसका उपयोग किया जाता है, वो एक्सपर्ट है, ठीक है ना। तो यहां पर कहने का मतलब है इस संसार में कोई भी चीज निरर्थक नहीं है, अतः हमें अपनी प्रतिभा को पहचान करके अपनी प्रतिभा के अनुकूल कार्य करना चाहिए। ठीक है विद्यार्थियों, आइए आगे चलते हैं। काकचेष्टः बकध्यानी शुनो निद्रः तथैव च अल्पाहारः गृहत्यागः विद्यार्थी पंचलक्षणम। ठीक है, यहां पर देखिए विद्यार्थियों, विद्यार्थी पंचलक्षणम, आप सभी विद्यार्थियों के लिए पांच लक्षण बताए हैं। पांच लक्षण कौन कौन से होते हैं, अर्थात ये लक्षण जिसमें होते हैं वह सचमुच में विद्यार्थी होता है। तो जानिए क्या, काकचेष्टः कौवे के समान चेष्टा रखने वाला, ठीक है ना। कौवे के समान चेष्टा रखने का मतलब है जैसे कौवा चेष्टा रखता है, शीघ्रता रखता है, ठीक है ना। शीघ्रता का मतलब है कि जब हम उसे उड़ाने की कोशिश करते हैं तो तुरंत उड़ जाता है या फिर चला जाता है, तो वो चेष्टा रखता है। उसी प्रकार हमें विद्यार्थी में चेष्टा होनी चाहिए, जिज्ञासा होनी चाहिए, ठीक है ना। बकत ध्यानी और बगुले के समान ध्यान रखने वाला, ध्यान देने वाला, बगुले के समान ध्यान देने वाला। आपने देखा होगा बगुला पानी में से कुछ आ, मतलब जैसे आ, चल रहा होता है, पानी में ठहरा हुआ होता है और अचानक से ही चोंच मार करके कुछ अपने लिए खाने को ले आता है, तो वो उसका जो ध्यान है ना वो उसके खाने पर रहता है हमेशा। तो आपका, आप सभी विद्यार्थियों का जो ध्यान है वो अपने लक्ष्य में होना चाहिए, अपनी पढ़ाई में होना चाहिए। आप अगर कोई काम कर रहे हो तो उस काम में होना चाहिए, ठीक है। तो ये दूसरा लक्षण हो गया। कौवे के समान चेष्टा होनी चाहिए, बगुले के समान ध्यान होना चाहिए, एकाग्रता होनी चाहिए, ठीक है। शुनो निद्रः, शुनः कहते हैं कुत्ते को, और कुत्ता जिस प्रकार सोया हुआ रहता है, यानी कि वो हमेशा जागृत अवस्था में रहता है, थोड़ा सा भी आप उसे इशारा करेंगे तो वो जग जाएगा। वैसे ही आ, उसकी निद्रा के समान, यानी कि जैसे कुत्ता सोता है, कुत्ता नींद लेता है, उसी के समान विद्यार्थियों हमको भी नींद लेनी चाहिए। हमको मतलब विद्यार्थियों आपको नींद लेनी चाहिए, ठीक है ना। तथैव च उसी प्रकार, ठीक है, यानी कि जिस प्रकार कौवा चेष्टा करता है आपको भी चेष्टा करनी चाहिए। बकत ध्यानी यानी कि बगुले के समान ध्यान रखना चाहिए, एकाग्रता होनी चाहिए, और कुत्ते के समान निंद्रा आपको लेनी चाहिए। यानी कि जिस प्रकार कुत्ता मतलब चमक नींद जिसे बोलते हैं उसमें आपको सोना चाहिए, ठीक है ना।
अल्पाहारः, कम भोजन करने वाला हो। कैसा हो? कम भोजन करने वाला हो। विद्यार्थियों यहाँ पर आ, यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर कभी आ, कहीं आपको श्लोक में देखने को मिलेगा कि स्वान निद्रा, ठीक है ना, यहाँ पर स्वान निद्रा, यहाँ अल्पाहारी, गृह त्यागी, ऐसे शब्द भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो उनका अर्थ भी यही है, ठीक है, जो यहां पर है। अल्पाहारा यानी कि कम भोजन करने वाला व्यक्ति या विद्यार्थी, गृह त्याग और घर को त्याग करने वाला। देखिए, जो घर का त्याग करके विद्यालय में जाता है या कहीं छात्रावास में निवास रह निवास करके पढ़ता है, तो वास्तव में वही विद्यार्थी होता है, ठीक है ना। तो यहां पर विद्यार्थी पंच लक्षण, विद्यार्थी के पांच लक्षण है। वापस से देखिए, कौवे के समान चेष्टा रखने वाला, बगुले के समान ध्यान रखने वाला या एकाग्रता रखने वाला, और आ, कुत्ते के समान चमक नींद सोने वाला, और कम भोजन करने वाला, घर का त्याग करने वाला, ये जो लक्षण है पांच जिसके होते हैं उसे हम विद्यार्थी कहते हैं। आगे बात समझ में विद्यार्थियों, तो आइए आगे चलते हैं। अगला श्लोक और अंतिम श्लोक है, अयम निजः परो वेति गणना लघुचेतसाम उदार चरितानांतु वसुधैव कुटुंबकम। यहां पर देखिए दो प्रकार के व्यक्ति बताए गए हैं। दो कैसे, एक तो लघु सोच वाले और एक विस्तृत सोच वाले। तो लघु सोच वाले कैसे होते हैं, देखिए, अयम यह, निजः खुद का, परो दूसरे का, वेति वा इति, यह मेरा है, यह उसका है, ठीक है, यह मेरा वह तेरा, ऐसा करने वाला, तेरा मेरा करने वाला, ठीक है। गणना, ऐसी जो गणना करने वाले होते हैं या गणना करते हैं लघुचेतसाम, वो छोटी सोच वाले होते हैं, छोटे हृदय वाले लोग होते हैं। अर्थात जो छोटे हृदय वाले लोग होते हैं वो ये कहते हैं कि यह मेरा है, यह तेरा है। उदार चरितानांतु, और जो उदार चरित्र वाले होते हैं, उदार दिल वाले होते हैं, विस्तृत सोच वाले होते हैं, ऐसे व्यक्ति के लिए वसुधैव, यह पृथ्वी ही कुटुंबकम परिवार होती है, यह पृथ्वी ही उसका परिवार है, ऐसा वो सोचते हैं। यानी कि पूरी पृथ्वी को ही अपना परिवार मानते हैं। कौन? उदार चरित्र वाले लोग। तो आपको भी उदार चरित्र वाला बनना है विद्यार्थियों, लघु सोच वाला नहीं बनना है, लघु हृदय वाला नहीं बनना है। क्यों? क्योंकि आप ये मेरा है, ये तेरा है, इसी में आप क्या हो जाएंगे, आपकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। अगर हम किसी को उदारता दिखाएंगे, किसी के लिए जिएंगे, तो वास्तव में वह जीना जीना है, ठीक है। तो विद्यार्थियों आपको ये समझ में आ गए होंगे ये श्लोक और ये श्लोकों के अर्थ, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा जो ये योग्यता विस्तार है दसवें पाठ का वह भी समाप्त हो जाता है। तो अब आप कह सकते हैं कि हमारा दसवां पाठ पूरा हो चुका है। ठीक है विद्यार्थियों, तो आपने लिख लिया होगा, समझ लिया होगा और इसको हमेशा अपनी जिंदगी में उतार के रखिएगा, अपनाते रहिएगा। ठीक है, मैं लेता हूं विदा, आगे अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ फिर मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।